अगर आप भी वही रोज़ की दाल और सब्ज़ी खा कर के बोर हो गए हो ना, तो आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी लेकर के आई हूँ। तो मैं बनाने वाली हूँ masur dal tadka, जिसे अक्खा दाल या काली मसूर भी कहा जाता है। ये दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनकर तैयार होती है। सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत ही फटाफट से बन जाएगी, तो बहुत ज़्यादा समय या बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। तो आज की इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपकी पूरी फैमिली को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए बिना देर किए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ली हुई है साबुत masur dal, जिसे अक्खा masur dal या फिर kali masur dal भी कहा जाता है। इसे मैंने दो घंटे के लिए पानी में सोख करके रखा हुआ था। हालाँकि अगर आप इसे गर्म पानी में सोख करोगे ना तो ये आधे घंटे में भी रेडी हो जाएगी। तो इसे मैंने अच्छे तरीके से वॉश करके रेडी कर लिया है। चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे हम बनाने वाले हैं प्रेशर कुकर में, बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसके लिए मैंने इसमें डाला है तकरीबन दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप जो भी तेल खाते हो वो आप ले सकते हो। तेल जैसे ही गर्म हो गया, मैं इसमें डाल रही हूँ एक दालचीनी, साथ ही में चार से पाँच लौंग है, दो तेज़पत्ता ऐड किया है, एक चुटकी हींग और आधी छोटी चम्मच जीरा ऐड किया है। आपके पास जो भी दूसरे गरम मसाले अवेलेबल हों वो आप यूज़ कर सकते हो। इन्हें हल्का सा क्रैकल हो जाने देंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ जिसे मैंने चॉप्ड करके डाला है। इसका टेस्ट इस तड़के में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। इन सभी को साथ में थोड़ी देर के लिए भून लेंगे ताकि लहसुन भी हल्का सा पक जाए और इन सभी का एक अच्छा सा फ्लेवर ऑयल में आ जाए। लहसुन जब हल्का सा पक गया, इसके बाद मैंने इसमें डाला है एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने चॉप्ड करके डाला हुआ है। इसे भी डाल करके साथ में भून लेंगे थोड़ी देर के लिए ताकि प्याज हल्का सा भुन जाए और हल्का सा गोल्डन हो जाए। बहुत ज़्यादा इसे ब्राउन नहीं करेंगे, हल्का सा लाइट गोल्डन होने तक भून लेंगे। तो यहाँ पे जो प्याज है वो हल्का सा पक चुकी है, मैंने इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं किया है। अब इस टाइम पे मैंने इसमें डाला है दो टमाटर जिसे मैंने चॉप्ड करके डाला है। इसे साथ में हमें थोड़ी देर के लिए भुनना है ताकि टमाटर जो है वो हल्का सा भुन करके थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। इसके बाद फिर हम इसमें बाकी मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है, ये टमाटर को जल्दी सॉफ्ट होने में और जल्दी पकने में हेल्प करेगा। और अब इस टाइम पे जब टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे डाल करके इसे भी साथ में भुनेंगे ताकि ये पेस्ट जो है ये भी हल्का सा पक जाए। मैंने इससे पहले थोड़े से लहसुन को चॉप करके डाला था क्योंकि जब उनके बाइट्स आते हैं ना इस तड़का में तो वो काफ़ी अच्छा लगता है।
टमाटर जो है साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट, ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से पक चुकी हैं। तो अब इस टाइम पे मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है, इससे रंग काफ़ी अच्छा आएगा। इसी के साथ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है। इसके अलावा मैंने इसमें एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर ऐड किया है और साथ ही में ऐड कर दिया है नमक स्वाद अनुसार। इस बात का ख्याल रखिए कि हमने पहले भी जब टमाटर डाला था उस वक्त भी हल्का सा नमक ऐड किया था, तो इसलिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें। सारे मसालों को इसमें अच्छे तरीके से मिला देंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड किया है ताकि मसाले अचानक से जले नहीं और अच्छे तरीके से भुने। अब इस टाइम पर हमें मसालों को बिल्कुल बढ़िया तरीके से पकाना है ताकि अच्छे तरीके से पक जाए। मसाला जितने अच्छे तरीके से पकेगा ना, दाल हमारा उतना ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगा। तो मैंने मसालों को लो फ्लेम पर पकाया और अब ये काफ़ी अच्छे तरीके से भुन चुका है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब इस टाइम पर मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ मसूर का दाल जो हमने सोक करके रखा हुआ था। इसे डाल करके अच्छे तरीके से मिला देंगे मसालों के साथ और अब इसे भी हमें तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए भुनना होगा ताकि ये मसालों के साथ अच्छे तरीके से भुन करके सारे मसालों के साथ, टमाटर के साथ, प्लस जो हमने प्याज डाला है उन सभी के फ्लेवर्स को अच्छे तरीके से ले ले और बढ़िया तरीके से भुन करके तैयार हो जाए। जब दाल मसालों के साथ बढ़िया तरीके से भुन जाएगी, इसके बाद हमें इसमें डालना है पानी। तो यहाँ पे मैंने मेज़र करके दो कप पानी गर्म होने के लिए रखा हुआ था, जिसे मैंने इसमें डाल दिया है। गर्म पानी का इस्तेमाल करना इस बात का ध्यान रखें और इसे अच्छे तरीके से मिला दें। पानी की क्वांटिटी आप अपने अनुसार रख सकते हो, जैसी ग्रेवी आप उसे देना चाहते हो, आप उसे रोटी के साथ सर्व करने वाले हो, चावल के साथ सर्व करने वाले हो, उस अनुसार से आप अपनी दाल की ग्रेवी को एडजस्ट कर सकते हो। अब इसमें इस टाइम पे कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस इसे अच्छे तरीके से मिला करके इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है तकरीबन तीन से चार प्रेशर आने तक। तो यहाँ पे मैंने दाल को अच्छे तरीके से पका लिया और इसका हल्का सा प्रेशर निकलने दिया। इसके बाद अब इसका ढक्कन हटाएंगे। ये देखिए, आप इसका रंग देख सकते हो कितना ज़्यादा प्यारा रंग आया है और प्लस इसकी जो स्मेल है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही है। इसे चेक कर लेते हैं। दाल की जो कंसिस्टेंसी है ना ग्रेवी के साथ वो बिल्कुल परफेक्ट है। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा ग्रेवी है या बहुत ज़्यादा सूखा है, बिल्कुल परफेक्ट हमारा दाल है। हालांकि अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है ना तो आप इस टाइम पे गर्म पानी ऐड कर सकते हो। मैंने इसमें ऐड कर दिया है कसूरी मेथी, जिसे हाथों से रब करके ऐड करेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और साथ में कटी हुई हरी धनिया की पत्ती ऐड कर दी है।
बस इसे अच्छे तरीके से मिला देंगे और अब इसे सर्व कर लेंगे। और ये हमारी गर्मा गर्म और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी masur dal tadka बन कर के तैयार हो चुकी है। ये ना टेस्टी के साथ काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होती है, इसे आप कभी भी ट्राई कर सकते हो। अगर आपके पास कोई सब्ज़ी नहीं है और आपको समझ में नहीं आ रहा है क्या बनाया जाए, उस टाइम पर आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हो। और रोटी चावल किसी के साथ भी सर्व करोगे, सभी के साथ बहुत अच्छा लगता है। ऊपर से मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती। और हाँ, आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसके ऊपर तड़का नहीं लगाया है, ट्रस्ट मानिए तड़का लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस आप इसमें देसी घी ऐड कर दीजिए और इसका स्वाद दुगना हो जाएगा। अब बस ये हमारी तड़का बनकर तैयार हो चुकी है। अगर आपने कभी भी ये वाली दाल ट्राई नहीं की है तो एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको और आपकी पूरी फैमिली को बहुत पसंद आएगी। और आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइएगा, पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। मिलूंगी आपसे किसी दूसरे वीडियो में ऐसी ही किसी दूसरी मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Thank you so much for watching. Radhe Radhe.